हेलो स्टूडेंट, आज हम हमारा जो अल्कलॉइड है उसका नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, वो है atropine. ठीक है, तो atropine जो है, atropine ज़्यादा से ज़्यादा किस में पाया जाता है? नाइट शेड या थॉर्न एप्पल, मतलब धतूरा वगैरह जो प्लांट्स है उसमें से हमें ये atropine मिलता है। ठीक है, अब जो atropine होता है, जब हम लोग atropine isolate करते हैं तो atropine के साथ साथ और एक अल्कलॉइड वहाँ से मिलता है हमें, वो है हाई हायोसाइमिन। ठीक है, हायोसाइमिन। अब जब ये हायोसाइमिन को हीट किया जाता है, ठीक है, तो क्या देखा गया कि ये जो हायोसाइमिन है ये किसके सिमिलर है? Atropine के ही सिमिलर है। ठीक है, इसलिए फिर हम लोग सिर्फ atropine की ही स्टडी करते हैं। अब ये जो atropine है ये क्या है? ये हमारा क्रिस्टलाइन कंपाउंड है जिसका कि मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? 118 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, atropine क्या है? क्रिस्टलाइन कंपाउंड और इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? 118 डिग्री सेल्सियस। ये बीटर होता है टेस्ट में। ठीक है, कैसा होता है? बीटर होता है और पॉइजनस भी होता है। ये जो atropine है ये किसके लिए यूज़ करते हैं? देखो, it is use in ophthalmology. Ophthalmology मतलब आई से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए, to dilate pupil of eye. किसके लिए यूज़ होता है? हमारा जो आई का प्यूपिल होता है उसको डायलेट डायलेट करने के लिए ये यूज़ होता है। Also it is use in salivary and gastric gland. जो हमारा सलाइवरी और गैस्ट्रिक ग्लैंड है उसको डीएक्टिवेट करने के लिए भी atropine क्या किया जाता है? यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो जो हम हम लोग जैसे बाकी का देख, बाकी के जो हमने देखे हैं हमारे अल्कलॉइड्स, उसके हिसाब से हम लोग सबसे पहले क्या देखते हैं? मॉलिक्यूलर फार्मूला। तो देखो, जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है atropine का वो क्या है? C seventeen H twenty three N O three. क्या है मॉलिक्यूलर फार्मूला? फर्स्ट पॉइंट, जो हमारा मॉलिक्यूलर फार्मूला है atropine का वो क्या है? C seventeen H twenty three N O three. ठीक है, जब हम लोग atropine को हाइड्रोलाइज करेंगे, ठीक है, मीन्स जब atropine का क्या होता है, यहाँ से देख सकते हैं, देखो ये रिएक्शन, जब ये जो हमारा atropine है, ठीक है, atropine का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है? C seventeen H twenty three N O three. जब atropine को हाइड्रोलाइज किया गया किसके साथ? बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो है ना वो मिक्सचर ऑफ कंपाउंड देगा, मिक्सचर ऑफ टू कंपाउंड देगा। एक है हमारा ट्रोपिक एसिड और एक है हमारा ट्रोपिन। ठीक है, मतलब जब भी atropine को क्या किया जाएगा, हाइड्रोलाइज किया जाएगा, हाइड्रो atropine का हाइड्रोलिसिस किया जाएगा बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ तो हमें दो कंपाउंड मिलेंगे, एक ट्रोपिक एसिड मिलेगा, एक ट्रोपिन मिलेगा। ये जो ट्रोपिक एसिड है, इस, ये रेसिमिक फॉर्म में होता है, मीन्स प्लस माइनस फॉर्म में वहाँ एग्जिस्ट करता है, ठीक है। और ये जो है मीन्स ये क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव, और ये क्या है हमारा ऑप्टिकली इनएक्टिव ट्रोपिन है। अब अगर हमें atropine की स्टडी करनी है तो उसके लिए हमें पहले क्या देखना पड़ेगा, ट्रोपिक एसिड और ट्रोपिन के बारे में देखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो पहले हम लोग किसके बारे में देखते हैं, ट्रोपिक एसिड या ट्रोपिन में से ट्रोपिक एसिड के बारे में देखेंगे। उसके पहले देखो, क्योंकि atropine क्या दे रहा है, ट्रोपिक एसिड और ट्रोपिन, मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइन दे रहा है, तो इस पे से पहले क्या सजेस्ट, मतलब इस पे से क्या पता चलता है कि जो हमारा atropine है वो मे बी ईस्टर है या अमाइड है। क्या है, मे बी ईस्टर या अमाइड। लेकिन क्योंकि देखो अमाइड, लेकिन क्या देखा गया कि अमाइड का जब हाइड्रोलिसिस होगा तो अमाइड क्या देगा, कार्बोक्सिलिक एसिड देता है और प्राइमरी या सेकेंडरी अमाइन देता है। जो अमाइड है, अगर amide C O N H two group उसका हाइड्रोलिसिस करेंगे तो वो सी ओ ओ एच और C O N H two या एन एच थ्री ऐसा देगा, ठीक है। C O N H two नहीं, एन एच टू या एन एच थ्री के कंपाउंड देगा, मतलब प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन देगा। लेकिन यहाँ जो है ये ट्रोपिन का जो फॉर्मूला है उस पर से हमें क्या दिख रहा है कि यहाँ का जो नाइट्रोजन है ये क्या है, टर्शियरी है, प्राइमरी और सेकेंडरी नहीं है। इसलिए फिर क्या बोला गया कि जो हमारा atropine है ये क्या है, ईस्टर है। Atropine is a ester of tropic acid और ट्रोपिन ट्रोपेट, ठीक है। ये हुआ जन हमारा atropine. अब क्योंकि atropine के हाइड्रोलिसिस से हमें दो कंपाउंड मिल रहा है तो हमें दोनों का अलग अलग पहले स्ट्रक्चर डिटर्मिनेशन या दोनों का पहले कंस्टिट्यूएंट देखना पड़ेगा, फिर हम लोग फाइनली किस पे आएंगे, atropine पे आएंगे। तो देखो सबसे पहले हम लोग देखेंगे tropic acid, structure determination of tropic acid. तो ट्रोपिक एसिड का फॉर्मूला क्या है, C eight H C nine है, ठीक है, C nine H ten O three. Tropic acid का फॉर्मूला क्या है, C nine H ten O three. तो क्या देखा गया, जब हम लोग ट्रोपिक एसिड को, ट्रोपिक एसिड का क्या हो रहा है, डिहाइड्रेशन हो रहा है, ठीक है। ट्रोपिक एसिड का डिहाइड्रेशन होगा तो हमें क्या मिलेगा, एट्रोपिक एसिड। क्या मिलेगा, एट्रोपिक एसिड। मतलब जब हम लोग ट्रोपिक एसिड को हीट करेंगे तो वो एक वाटर मॉलिक्यूल लूज करेगा और क्या देगा, एट्रोपिक एसिड देगा। और फर्दर एट्रोपिक एसिड का ऑक्सीडेशन होने पे क्या मिल रहा है, बेंजोइक एसिड मिल रहा है। क्या मिल रहा है, बेंजोइक एसिड। क्योंकि हमें बेंजोइक एसिड नोन है तो इस रिएक्शन के ऊपर से हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग ये बता सकते हैं कि इनडायरेक्टली, क्योंकि हमें बेंजोइक एसिड कहाँ से मिल रहा है, अट्रोपिक एसिड से, जो अट्रोपिक एसिड हमें कहाँ से मिल रहा है, ट्रोपिक एसिड से। तो इसके बेसिस पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो हमारा अट्रोपिक एसिड है उसमें क्या है, एक बेंजीन रिंग है और एक साइड चेन है, ठीक है। ये नहीं बोल सकते कि सी ओ एच, क्योंकि यहाँ का फॉर्मूला अलग है। तो बस हम लोग आउट जो उसका स्ट्रक्चर है वो बता सकते हैं कि जो हमारा अट्रोपिक एसिड है उसमें क्या है, एक बेंजीन रिंग है और साथ ही साथ एक क्या है, साइड चेन है, ठीक है। अब इसके बाद बेंजीन रिंग का formula C six H six, इसके फॉर्मूले से अगर एट्रोपिक एसिड से माइनस करोगे तो क्या बचेगा, C five H C three H five O two. It means कि जो साइड चेन है उसमें C three H five O two present है, ठीक है। तो on the basis of that जो अट्रोपिक एसिड है हमारा, ठीक है, अट्रोपिक एसिड के दो स्ट्रक्चर सजेस्ट किए गए, ठीक है, साइड चेन के हिसाब से। एक तो है ये और सेकंड है ये वाला। तो दो दोनों भी क्या किए, मतलब on the basis of above कि हमारे इसमें एक क्या है बेंजीन रिंग और एक साइड चेन है। तो साइड चेन में क्या C three H five O two है, उसके हिसाब से दो स्ट्रक्चर सजेस्ट किए गए। दोनों में से कोई भी एक क्या रहेगा आपका, अट्रोपिक एसिड रहेगा, ठीक है।